प्लांट अक्यादमी तो इस वीडियो में हम लोग अपकमिंग जो सीजेल एक्जाम है 2020 में जो मार्च में होने वाला है उसमें जो प्रीवेस एर के जो कुश्चिन से उसको हम लोग प्रैक्टिस करेंगे जेनल अवेरनेस के कुश्चिन तो यह प्रैक्टिस सेट वन है वर आ आप सेल्फ चेक भी कर सकते हैं कि आपको कितने आंसर्स आते हैं चले चलते हैं आज के पहले कोश्चिन के तरफ तो आज का पहला कुश्चन मैंग्रोव की खेती के लिए निम्न में से कौन सा छेतर प्रसिद है तो अगर आपको आंसर आता हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते है तो ओरिशा का डन कर्णिय जंगल उत्तर प्रदेश का कॉर्बिट नैशनल पार्क क्लिम्पंग का लावा जंगल या दक्षिनी 24 प्रगना का सजने खली जंगल तो मैंग्रोव की खेती के लिए निम्न में से कौन सा छेतर प्रसिद है तो इसका सही आंसर है option D यानि कि option D क्या है दक्षिनी 24 प्रगना का सजने खली जंगल तो दूसरा question स्वेज नहर किस किस को जोडती है स्वेज नहर निम्न में से कौन से सागर को जोडती है पहला option भूमद सागर और उतरी सागर लाल सागर और कैस्पियन सागर बाल्टिक और कैस्पियन सागर और भूमद सागर और लाल सागर तो इसका सही आंसर है option D यानि भूमद सागर और लाल सागर यानि स्वेज नहर किसको किसको जोडती है तो भूमद सागर और लाल सागर को जोडती है यानि कि option D इसका right answer है खासी और गारो जातिया मुखता कहां पाई जाती है खासी और गारो जन जातिया निम्द में से कौन से जगा पाई जाती है नागा लैंड, मनीपूर, मिघालय या मिजुरम So, C is the right answer यानि कि मिघालय में खासी और गारो जन जातिया मुखिता पाई जाती है महाद्वीपो के पस्चमी उसन कटी बंदी छेतरों में मरुस्थल पाई जाते हैं क्यूंकि पस्चमी सिमान्त छेतरों में वास्पी करन की दर अधीक है, पुर्वी व्यवसाइक पवन चलते हैं, पस्चमी टटो पर महासागर की ठंडी धाराएं बहती है तो महाद्वीपो के पस्चमी उसन कट बंदी छेतरों में मरुस्थल पाई जाते हैं, इसका सही आंसर है पस्चमी व्यवसाइक पवन चलते हैं, और पस्चमी टटो पर महासागर की ठंडी धाराएं बहती है सागर तल जो धीरे-धीरे कम होता जाता है और किसी महाद्वीप को घेरता है, क्या कहलाता है महाद्वीप प्लैटफॉर्म, महाद्वीप ढाल, महाद्वीप सेल्फ या टट तो शागरतल जो धीरे-धीरे कम होता जाता है ठीके और वो किसी महादविप को घेरता है तो इसको महादविपर self कहते हैं यहनिकि इसका C options आई है भारत की सबसे महत्पुन यूरेनियम खान कहां इसते थे भारत की में सबसे ज़्यादा यूरेनियम कहां पाये जाता है यूरेनियम खान कहां इसते थे वासी, जादू गुड़ा, गौरी, बिडानूर या मनाव, कुलिरिची तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी यानि जादू गुड़ा, जादू गुड़ा जारखण में पड़ता है तो सबसे ज़्यादा महत्पुन यूरेनियम खान जादू गुड़ा जारखण में स्तित है ना खत्म होने वाली कहांई किसकी आत्मकता है तो ना खत्म होने वाली कहांई वीपी सिंग यानि ओप्शन सी जो है इसका आंसर है वीपी सिंग की आत्मकता है हरप्पा की सबसे के बारे में कौन सी उकती सही है उन्हें अश्वमेद की जानकारी थी गाए उनके लिए पवित्र थे उनकी संस्कृती समानता स्थिर नहीं थी या उन्होंने पशुपती का सम्मान करना आरम किया था सबसे के बारे में ओप्शन डी सही है यानि कि डी स का राइट आंसर है उन्होंने पशुपती का सम्मान करना आरम किया था भारतियों के लिए महान, सिल्क मार्ग किसने आरम किया फाहियान, अशोक, हर्ष या कनिश्क तो किसने भारतियों के लिए सिल्क मार्ग आरम किया था तो option D is the right answer यानि कि कनिश्क ने सिल्क मार्ग का आरम किया था जैनियों के पहले तिर्थांकर कौन थे पार्शवनाथ, रिशव, अरिश्टनेमी या जीतनाथ तो जैन के पहले तिर्थांकर थे रिशव ठीके और महावीर कितने थे तो महावीर 24 थे यादव समराथों की राजधानी कहा थी? कल्यानी, देवगिरी, वारंगल या द्वार समुद्र यादव समराथों की राजधानी देवगिरी थी यादि इसका राइट आंसर है चोल राजाओं ने किस धर्म को सनरक्षन प्रदान किया? वैशनव धर्म, बोध धर्म, जैन धर्म या शैव धर्म तो चोल राजाओं ने किस धर्म को सनरक्षन प्रदान किया? तो शैव धर्म को सनरक्षन प्रदान किया ठीक है? तो इसका D option सही है सन 1857 के निम्न नेताओ में से किसने सबसे पहले अपना बलिदान दिया ठीक है तो 1857 का जो विद्रौ हुआ था तो उसमें कौन से नेता ने अपने पहले अपना प्रांत आगे तात्या टोपे, जहासी की रानी, लक्ष्मी बाई, मंगल पांडे और कुणर सिंग तो मंगल पांडे, मंगल पांडे ने 1857 का जो विद्रौ हुआ था उसमें उन्होंने अपना बलिदान दिया तो C is the right answer विजे स्तंब कहां इस्तित है? चितोडगर, फतेहपूर सिक्री, छहासी और दिल्ली तो विजे स्तंब कहां इस्तित है? चितोडगर में है विजे स्तंब तो इसका right answer क्या है? A यानि की विजे स्तंब है चितोडगर में स्तित निमलिकित में से वे कौन सी सर्थ है जो भारत के विकास के लिए आवश्यक नहीं है संसोधन खोज, संसाधन खोज, जनसंक्या वृद्धी, प्रद्योगिक विकास या पुझी संचेन निमने से कौन सा ऐसा सर्थ है जो भारत के विकास के लिए आवश्यक नहीं है तो वो है option B यानि जनसंक्या वृद्धी भारत की अर्थ विवस्ता को सबसे अच्छे ढंग से किन सब्दों में वैक्त किया जाता है परमपरागर्थ अर्थ विवस्ता, मिश्रित अर्थ विवस्ता, समाजवादी अर्थ विवस्ता या फिर पूंजीवादी अर्थ विवस्ता तो भारत की अर्थविवस्ता को सबसे अच्छे डंग से किस अर्थविवस्ता के अंदर रख सकते हैं तो मिशृत अर्थविवस्ता यहनि की option B इसका सही है किसी व्रिक्ष की आयू का निर्धारन निम्द में से किस के अधार पर किया जाता है विक्ष कितने साल पुराना है कि विक्ष के किस अधार पर किया जाता है विकास वले, समान दिखाओ, उचाई या घेरा तो विकास वले जो है इसके अधार पर विक्ष की आयू का हम लोग निर्धारन करते है So A is the right answer मानव में गुर्दे का रोग किसके प्रदूशन से होता है ठीके, कोबाल्ट, कार्बन, लोहा या क्याड्मियम So मानव में गुर्दे का रोग किसके वज़े से होता है तो कोबाल्ट के वज़े से होता है So A is the right answer अगर आप लोग को आंसर पता हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते है या फिर सेल्फ शेक कीज़े कि आउड ओफ 25 आप लोगों को कितने मिले किस पौधोई की फलो को भूमी के नीचे पाया जाता है मूंगफली, प्याज, गाजर या आलू तो मूंगफली को हम लोग जमीन के नीचे पाते है यानि मूंगफली के फलो को भूमी के नीचे पाया जाता है यानि कि इसका आंसर A सही है Silent Valley में दुर्लव और नश्ट प्राय पसू कौन सा है Silent Valley, Silent Valley नाशनल पाक है कहां? तो केरला में तो वहाँ पे कौन सा सबसे दुर्लव और नश्ट प्राय पसू कौन सा है? चीता, सेर्स की पूँच जैसा मकाक गेंडा या कश्तूरी मिर्ग So B is the right answer यानि शेर की पूँच जैसा मकाक Silent Valley जो की केरल में है ठीक है? वहाँ पे दुर्लव और नश्ट प्राय पशू वही है ठीक है? तो B is the right answer शुद्रग्रा जिसको इंग्लिस में Asteroid भी कहा जाता है सूरज के चारो और किनके भी चक्र लगाते है मंगल और ब्रिहस्पती ब्रिहस्पती और शनी शनी और वरुन, प्रिथवी और मंगल शुद्रग्रा यहनि Asteroid सूरद के चारो और किनके भी चक्र लगाते हैं तो मंगल और ब्रिहस्पती के भी चक्र लगाते है So A is the right answer भारती सिविल सेवा में चुने गए पहले भारते का नाम क्या था? लाला लाजपत राई, सतेंदरनाथ टिगोर सुरेंदरनाथ बैनर जी और सरोजनी नाइडू So भारती सिविल सर्विस में जो सबसे पहले चुने गए थे वो थे सतेंदरनाथ टिगोर तो इसका answer B answer B options रही है The God of Small Things पुस्ता किसने लिखी है? The God of Small Things किसने लिखी ये बुक? Sobha Day, Shekhar Kapoor, Arundhati Roy और Bipul Dev तो Arundhati Roy एनि Option C जो है इसका सही है The God of Small Things पुस्ताक Arundhati Roy के द्वारे लिखा गए C option is the right answer मानव सरीर में dehydration निम्द परदार्तों की कमी के कारण हो जाता है ये तो I think सबको आता होगा जल के वज़े से dehydration होता है तो option B इसका सही है अब प्रत्यक्षकर से क्या आसे है कर पर आधारित हो कर आई पर आधारित हो जिस पर कर लगाया गया हो उसी पर इसका प्रभाव और दवाव पड़ेगा करदाताओं और सरकार के बीच कर के संदर्व में कोई सीधा संबढना हो या फिर option D करदाता और सरकार के बीच कर के संदर्व में सीधा संबढन हो तो इसका C ओप्शन सही है I hope कि आप लोगों को अच्छा लगाओ तो ऐसे ही वीडियो daily upload होते रहेंगे अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगाओ तो like, share और subscribe ज़रूर करें and thank you for watching